ये बड़ी कवर श्रावस्ती में दर्दनाखास सा एक दमपती को DCM ने टक्कर मार दी पत्नी की मौके पर मौत हो गई और पत्ती गंबीर गायल हो गया शब को कबजे में लेकर पोस्त मटम के लिए पोलस ने बेचा है और पूरे मामले की चांच शुरू करती है पती के हालत गंबीर बताई जा रही है फिलाल अस्पताल में इसका इलाग चल रहा है श्रावस्ती से बड़ी कवर आपको बता रहे हैं वाइक सवार पती पत्नी को DCM ने टक्कर मार दी है दर्तनाक सडखाथ्सा हुआ है और इस सडखाथ्से में पत्नी की मौके पर मौत हो गई पती गंबीर रूप से गायल हुआ है पुलिस ने शब को कबजे में लेकर मामबे की जान शुरू करती है पोस्प्राटम के लिए शब को बिचवा दिया है और पत्नी का इलाज अस्पताल में जारी डक्कर एतनी जोरदार थी कि पत्नी की मौके पर ही बहुत हो गई संभात अथा मितलेश जानकारी मिल पा रही है कैसे हाथसा हुआ है बताए जारा कि DCM ने टक्कर मारी बाइक सवार दंपती को जी परागी बताना चाहूंगा ये बिंगा और सेशिया मार का मामला है जंगल के बीचों बीच में कहन नालाब करता है वहीं की घटना है 22 वार 25 दोनों लोग आ रहते बिंगा किता अपारत है जो पीचे से DCM ते रफ्तार आई है वह अनियांटी को कि इसके पीचे से टक्कर मादी है जहां पर 20 वर्से महला सुमन की मौके पी मौत हो गई है जब पती गंभी दूप से घायल हुआ है सुचना पाकर बिंगा पुलिस मौके पर पहुंकी है और घायल को लेके जिला स्वताल बिंगा आई है बिंगा से बहराईज बहराईज से लखनों से रेफल कर लिया गया है नितलेश क्या DCM का ड्राइवर जो उसको चला रहा था गरफतार हुआ अभी तक DCM का ड्राइवर जो था वो गारी छोड़ के वहां से फ्रार हो गया है गारी को पुलिस में अपने कफ्जन ले लिया है तरिकात कर रही है कि किसी गारी है कौन चला रहा था जा उस वक्त उसमें सवारियां भी मौझू थी DCM में नहीं सवाजी नहीं थी वो कई माल लेकर गया ट्रामा सेंटर में उसका व्यूब चार किया जा रहा है चली हुआ बहुत बहुत शुक्री जानकारी के लिए करें